हेलो फ्रेंड, वेल्कम तो माई चैनल ग्रीन लाइफ, आज मैं आपको दिखाते हूँ अपने गार्डन का सुन्दर सुन्दर कॉलियस प्लांट, देखिए फ्रेंड, जब गार्डन में फूलो की कमी हो जाती है, तो यही एक मातर पौधा ऐसा होता है, जो अपनी रंग बिर करिस्मा का जब होता है, देखिए कितना सुन्दर सुन्दर रंग विरंगी इसकी पतिया है, मेरे पास आरदस्क तरह का कॉलियस प्लांट है, जिसमें देखिए ये ग्रीन कलर कितना खुसूरत लग रहा है, यह दुसरे वराइटी का है, फिर यह देखिए फ्रेंड, मेरे कॉलियस पास साथी तरह के कॉलियस है, फ्रेंड, देखिए ये कितना खुसूरत है, इसके पतियां कडली-कडली टाइप की है, इस बार में नया कलेक्शन लेके आई हूँ फ्रेंड, देखिए, गर्मी में मेरे प्लांट खराब हो गये थे कॉलियस के, मैं बहुत अफसूस कर रही थी, लेकिन फिर मैं धीरे-धीरे कहीं से अविलेवल कर ली हूँ, अब तो मैं इसकी इतनी सारी कटिंग लगा ली हूँ, कि आपको क्या बताएं, ये कटिंग से ग्रो होने वाला बहुत ही अच्छा प्लांट होता है, इसकी कटिंग हमेसा लगाते रहना चाहिए, क इस तरह तुलसेजी में मंजड निकलता है, उसे तरह इसमें भी फ्लावरिंग होती है, और बीज होता है, लेकिन इससे कटिंग से लगाना इतना असान होता है, कि हमें बीज की जरूवत नहीं पड़ती है, इसलिए बीज-बीज में हमें बीज का पिंचिंग करते रहना च रही क्योंकि इसके फ्लावर उतना अट्रेक्टिव नहीं होता है को अपने पत्रेश की खोशुषूर्थी के कारण ही जाना जाता है है अब भी मेरे सारे फ्लावर सान्ट के बहुत बहुत पोलाठ फिर से तैएर कर नूँरूंगी एस तो मेरे पास अभी बहुत सारे कटिंग तियार हुए हैं लेकिन फिर भी यह लेगी सा हो गया जो देखने में अतना अट्रक्टिव नहीं लग रहा है इसलिए मैं इसकी फिर से में पिंचिंग कर दोंगी विंटर में वाटरिंग का विसेज ध्यान देना चाहिए फ्रेंड क् कि बीच बीच में इसकी कटिंग लगाते रहना चाहिए यह फूल सन में रहने वाला प्लांट है लेकिन हमें लगातार सन इसमें नहीं चाहिए कम से कम इसके दो तीन घंटे का सन इसके लिए जरूरी है वीडियो देखके जरूर बताइएगा फ्रेंड कि आपको यह वीडि बाइ बाइ